नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस छोटी सी क्लास में। तो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे OBJECTION को लेके कि जिन्होंने HTET की परीक्षा दी है और TGT HINDI वाले कैंडिडेट हैं, वो OBJECTION को लेके काफ़ी परेशान हैं कि किस क्वेश्चन पर OBJECTION लगाना चाहिए, क्या OBJECTION लगाना सही है, प्रूफ कहाँ से लें, तो इन सब बातों पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो उससे पहले मैं माफ़ी चाहती हूँ, सारा दिन घर से बाहर रहने की वजह से जल्दी वीडियो नहीं बना पाई, ठीक है। तो प्रश्न तो कई ऐसा लग रहा है कि गलत हैं, ठीक है, लेकिन अगर हम गहराई से देखने की कोशिश करते हैं तो मतलब सही आंसर मिलता है कि हाँ सही है। तो हम बस उन्हीं क्वेश्चन को देखेंगे जो सच में OBJECTION लगाने लगाने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि हज़ार रुपया पे करना पड़ेगा एक क्वेश्चन के लिए, और अगर आपका क्वेश्चन सही होता है तो आपको वापस मिल जाएंगे। तो फिर देखते हैं, सबसे पहले जो मेरे पास बुक है मैं आपको वही दिखाती हूँ, मैंने उसी तरीके से पीडीएफ बनाई है। तो ये हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास है, अच्छी बुक है, ठीक है। और सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे इसके लेखक हैं। इस बुक से ही मैंने जो मतलब फ़ोटो ली है। तो सबसे पहले तो जो क्वेश्चन था कौन सा, हाँ, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने मतलब हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है और महाकाव्य कौन सा माना है। तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने चंदवरदाई हिंदी के प्रथम महाकवि माने हैं और पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना है, जो कि आंसर की में ये ऑप्शन दे रखा है और इसको सही मान रखा है। तो ये भी गलत है, मतलब कि उस चार ऑप्शन में से दो गलत हैं, तो ग्रेस जा सकती है क्योंकि दो ऑप्शन गलत है, या तो दोनों सही करने पड़ेंगे या सभी को ग्रेस देनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस पर आप, आप OBJECTION लगा सकते हैं प्रूफ के लिए। ये बुक भी अच्छी है मेरे अनुसार, इससे अच्छी आपके पास हो तो आप वहाँ से आ, मतलब प्रूफ लगा सकते हैं। तो इस क्लास का आ, आपको ये भी फ़ायदा है कि मैं ही नहीं केवल बता रही कि इस क्वेश्चन पर बनता है OBJECTION लगाओ, ये प्रूफ लगाओ, आप लोग आपस में भी मतलब जुड़ के बात कर सकते हैं। जितने भी TGT HINDI वाले कैंडिडेट हैं इस वीडियो के माध्यम से आपस में आप चर्चा कर सकते हैं कि हाँ इस पर लगाना चाहिए कि नहीं, प्रूफ कहाँ से लें, कौन सा अच्छा प्रूफ रहेगा, ठीक है। तो आप लोग आपस में भी ज़रूर चर्चा करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जिसको लेके डाउट था कि डॉक्टर नगेंद्र ने रीति निरूपण का प्रथम ग्रंथ किसे माना है, ठीक है। तो डीपली मुझे ये कहीं नहीं मिला है। इसी बुक में एक पंक्ति है, देखिए, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर नगेंद्र और गणपति चंद्रगुप्त प्रभृति विद्वानों ने केशव दास को हिंदी में रीति काव्य का प्रवर्तक माना है, ठीक है। तो उन्होंने रीति काव्य का प्रवर्तक माना है किसने? डॉक्टर नगेंद्र ने। लेकिन अगर रीति निरूपण की बात करें तो रीति निरूपण की जो प्रवृत्ति थी वो भक्ति काल में ही प्रारंभ हो गई थी। सूरदास की साहित्य लहरी, नंददास की रसमंजरी और कृपाराम की हित तरंगिणी में यह प्रवृत्ति उपलब्ध है। ये किसी और बुक में दे रखा है। तो अगर रीति निरूपण की बात करें तो वहाँ पर कृपाराम की हित तरंगिणी की बात आती है, ठीक है। तो वहाँ केशवदास का जिक्र नहीं आता उनके ग्रंथ का। तो मेरा मानना है कि इस पर OBJECTION नहीं लगना चाहिए, ना लगाएं तो अच्छा है। अगर किसी बुक में आपको साफ स्पष्ट ये चीज़ें लिखी मिलती हैं तो आप वहाँ से लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन, मेरे अनुसार क्लियर के लगाना चाहिए कि नहीं। अगला जो क्वेश्चन है, अगला है, हाँ, ये छंद वाला, इस पर आप हंड्रेड परसेंट लगा सकते हैं क्योंकि जो रोला है यह सममात्रिक छंद है। रोला क्या है? रोले की बात सी ना, बात थी, तो रोला एक सममात्रिक छंद है। इसके प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं और प्रत्येक चरण में ग्यारह और तेरह मात्राओं पर यति होती है। प्रत्येक चरण के अंत में दो गुरु या दो लघु की योजना रहती है। तो इसी बुक से, इसी बुक में ये है छंद दिए हुए यहाँ पर, तो इसका मतलब जो ये छंद वाला क्वेश्चन है इसके भी दो ऑप्शन गलत हैं, दो ऑप्शन गलत हैं। एक तो रोला वाला हो गया और एक हरी गीतिका वाला, ठीक है। तो हरी गीतिका उस इस बुक में हरी गीतिका नहीं दिया हुआ। तो ये दूसरी बुक है हिंदी शब्द अर्थ प्रयोग डॉक्टर हरदेव बाहरी, ये भी बुक मतलब अच्छी है, इसको माना जा सकता है मेरे अनुसार। तो इसमें यहाँ पर दे रखा है हरी गीतिका जो छंद है, हरी गीतिका के प्रत्येक चरण में सोलह बारह के विराम से अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। यह एक सममात्रिक छंद है। तो आपके जो क्वेश्चन है उसमें यहाँ पर छब्बीस मात्राएं दे रखी हैं, तो इस पर आप OBJECTION लगा सकते हैं। दो नंबर हो गए, दो प्रश्न ऐसे हो गए जिसमें दो दो ऑप्शन मतलब गलत हैं, ठीक है। तो या तो दोनों को सही करना पड़ेगा या फिर ग्रेस देनी पड़ेगी। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन था एक विश्वनाथ प्रसाद वाला, ठीक है, आचार्य विश्वनाथ जी वाला रस के बारे में जो था, तो यहाँ जो उनकी परिभाषा दे रखी है उसमें ब्रह्मा स्वाद, ब्रह्मानंद की बात तो हुई है, लेकिन ब्रह्मा स्वाद सहोदर कहा गया है। लेकिन इस बात को भी नहीं टाला जा सकता कि ब्रह्मानंद की बात ही नहीं हुई है, ठीक है। यहाँ अगर हम इस शब्द की बात करें तो यहाँ इसमें अखंड है और जो उसमें प्रश्न में पहला ऑप्शन दे रखा है उसमें सत्वो द्रेकम्य दे रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आप अपनी बुद्धि से सोचना कि लगाना चाहिए कि नहीं। ब्रह्मानंद की बात तो हुई है, ये नहीं टाल कहा जा सकता। तो अखंड की बात हुई है, लोकोत्तर चमत्कार की बात हुई है, तो बाकी आप सोचना कि लगाना चाहिए कि नहीं। दो क्वेश्चन कन्फर्म हैं जिस पर आप लगा सकते हैं OBJECTION, बाकी सोच समझ कर आपस में राय करके कि मैं इस पर लगा रहा हूँ, क्योंकि नंबर सबको मिलेगा, ग्रेस सबको मिलेगी। अगर दो ऑप्शन सही किए जाते हैं तो भी जिसने दोनों मतलब दोनों में से कोई किया है उसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो बस मेरा तो बस यही उद्देश्य था कि ये बात क्लियर कर दूं। बाकी मेरे पास जितना ये प्रूफ था, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, नहीं तो कमेंट बॉक्स में छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। जिसने नहीं ज्वाइन किया टेलीग्राम तो ज्वाइन कर लेना, वहाँ से पीडीएफ ले लेना। तो मिलते हैं फिर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे कि बच्चे बहुत ही परेशान हुए पड़े हैं कि कोर्ट केस करना चाहिए, मतलब ग्रेस मिलनी चाहिए, आखिर इसका सोल्यूशन क्या है। जो मतलब सिलेबस वाला ये मामला है कि सिलेबस दिया और सिलेबस के अनुसार आपका पेपर नहीं हुआ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस बात पर चर्चा करेंगे सभी मिलके, जो भी TGT वाले कैंडिडेट हैं। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। क्लास देखने के लिए धन्यवाद।